पाठ तीन, नक्शा का दूसरा भाग। बच्चों, आज हम संकेत चिन्ह को पहचानने और उनको नक्शे पर पढ़ने की समझ विकसित करेंगे। क्या आपने नजरी नक्शा अपने विद्यालय में देखा है? चलिए देखते हैं मध्य विद्यालय मांडू का नजरी नक्शा। इस नजरी नक्शे में आप संकेत चिन्ह देख सकते हैं। प्रमुख द्वार, पेड़, खेल के मैदान, किचन, शौचालय, खाने का कमरा, पुस्तकालय, वर्ग कक्ष, ये सभी आप अच्छी तरह देख सकते हैं। साथ ही नक्शे में आप स्कूल कहाँ स्थित है ये भी देख सकते हैं। यह स्कूल एन एच थर्टी थ्री में स्थित है। रांची किस ओर है यह भी पता चल रहा है। नीले रंग में जलाशय और बगल में मंदिर है यह भी पता चल रहा है। आप भी अपने स्कूल के प्रधान अध्यापक कक्ष या विद्यालय कार्यालय में अपने विद्यालय का नजरी नक्शा देख सकते हैं और मुझे आशा है अब आप नक्शे में स्थित स्थानों को समझ पाएंगे।
चलिए अब हम नक्शे में प्रयुक्त होने वाले संकेत चिन्ह को देखते हैं। पहला चिन्ह है बस स्टॉप का, दूसरा डाकघर, तीसरा अस्पताल, चौथा आप देख सकते हैं दुकान, फिर है स्कूल, फिर घर, पेड़, हैंडपंप, गेट और कुआं।
चलिए अब पाठ में मीना के मामा जी के गांव का मानचित्र पर इन संकेतों को देखकर स्थानों की पहचान करते हैं। सबसे पहले हम मानचित्र में देख पाते हैं एक घर। इस घर के बाद एक पक्की सड़क जाती है। पक्की सड़क पर आप यहाँ इस मोड़ पर मंदिर देख सकते हैं। मंदिर के थोड़े आगे बढ़ने पर एक और घर, घर के ठीक आगे एक हैंडपंप है। हैंडपंप के बाद हम इधर रोड के दूसरी ओर एक पेड़ देखते हैं और पेड़ के ठीक बगल में एक गिरजाघर है। क्या पक्की रोड एक गेट के सामने खुलती है। गेट के बाद यह रोड सीधे आगे बढ़ती है और एक बस स्टॉप मिलता है। बस स्टॉप के दूसरी ओर एक कुआं है। रोड पे सीधे जाने पर हमें अस्पताल दिखता है। अस्पताल की दूसरी ओर पोस्ट ऑफिस है। सीधे बढ़ने पर फिर हमें मस्जिद दिखाई देता है। मस्जिद के बाद यह एक दुकान है। दुकान के ठीक आगे बढ़ने पर एक और पेड़ और पेड़ के आगे जाने पर हम यह देख पाते हैं यह स्कूल है और स्कूल से आगे बढ़ने पर यह गुरुद्वारा है।
आप गांव एवं शहरों में सड़क पर अनेक प्रतीक चिन्ह देखते होंगे। ये सड़क के प्रतीक चिन्ह हैं।
सड़क पर गाड़ी कैसे चलानी है, कहाँ पर मुड़ना है, कहाँ पर रेलवे क्रॉसिंग है, कहाँ अस्पताल है, कहाँ गाड़ी का पड़ाव है इत्यादि की जानकारी देते हैं। एक अच्छा ड्राइवर इन सब प्रतीक चिन्हों या संकेत चिन्ह को बढ़िया ढंग से समझकर गाड़ी चलाता है। सड़क के किनारे दिखने वाले प्रतीक चिन्ह आप देख सकते हैं, ये एक अस्पताल है। अस्पताल जहाँ बना होता है उसके सामने यह चिन्ह देख पाते हैं। इसके बाद नो हॉर्न यानी हॉर्न नहीं बजाए, इस प्रकार का चिन्ह आप अपने विद्यालय के पास रोड पर या तो फिर अस्पताल के पास भी देख सकते हैं। इसके बाद का जो चित्र है वह है रेलवे क्रॉसिंग का। यह आप रोड मार्ग पर जब ट्रेन गुजरती है तो उसके पास इस तरह का चिन्ह आप देख पाते हैं। फिर हम देखते हैं दूसरा प्रतीक चिन्ह, यह है गाड़ी नहीं लगाना है यानी नो पार्किंग का प्रतीक चिन्ह। इसके बाद का चिन्ह जहां पी लिखा हुआ है आप देख सकते हैं पी फॉर पार्किंग यानी पड़ाव, यहाँ हम गाड़ी पार्क कर सकते हैं। इसके बाद का जो प्रतीक चिन्ह है वह है पेट्रोल पंप। पेट्रोल पंप का संकेत आप पेट्रोल टंकी जहां पेट्रोल मिलता है वहां पर रोड के किनारे देख सकते हैं। फिर हम देखते हैं रुको या स्टॉप का प्रतीक चिन्ह, यानी कहीं रोड खत्म है या रोड के आगे खतरा है, वैसे जगह पर यह चिन्ह आपको दिखाई देगा। फिर हम आते हैं रेलवे स्टेशन, जहां पर हम यात्री रेल का सफ़र करने के लिए जाते हैं, वहां इस प्रकार का प्रतीक चिन्ह आप देख सकते हैं। इसके आगे आप देख सकते हैं यू टर्न यानी नो यू टर्न यानी मुड़ना मना है। तो इस तरह का प्रतीक चिन्ह हम रोड पर देख सकते हैं। तो आगे देखिए, कुंडू सर ने अपने गांव का नक्शा बनाया है और आपसे वे कुछ कह रहे हैं।
मैंने अपने गांव का ये चित्र बनाया है, नक्शा जिसको कहते हैं। आप सभी भी अपने अपने गांव का चित्र बनाएं और आप इसी तरह से वहाँ जो सड़क है उनको दिखाइए, मंदिर, मस्जिद और आपका घर को अवश्य दिखाए, जैसे कि मैंने यहाँ दिखाया है। ये मेरा घर है, घर के बगल में एक चापाकल है। ये आप जरूर दिखाएं और अपने गांव का एक चित्र बनाएं।
इस पाठ में सीखा नक्शे को पहचानना, नक्शे में विभिन्न चीज़ों के संकेत और नक्शे के आधार पर किसी अनजान जगह तक पहुंचना।।